नमस्कार मेरा नाम है गगन राओ पाटिल और आप देख रहे हैं मनी नाई जटपट फिंटेक कंपनियों पर संकट के बादल घहराते ही जा रहे हैं एक बार फिर ED ने करीब 100 फिंटेक कंपनियों के खिलाफ बड़ी कारवाई की है ED ने पेमेंट गेटवे और बैंक से कहा है कि वे बिना कारण के फिंटेक फिंटेक फर्मों के खाते को फ्रीज करें इसमें सभी बुकतान वेतन रोकने को कहा है अब मामले को ज़रा ठीक से समझ लेते हैं ED हैदराबाद ने दो हफते पहले पेमेंट गेटवे को एक सूची भेजी थी जिसमें लगबग 100 इंटेक खातों को ब्लॉक करने के लिए खा गया था ED ने इन कंपनियों को समन भी जारी किया है ED ने समन में 50 सवाल पूछे हैं जिनमें नेटवर्थ, निवेशक, कितना धन जुटा है, परिवार के सदस से जैसी जानकारी भी मांगी गई है दरसल ED पिछली दो वर्षों से कतित रूप से फेमा और मनी लॉंडरिंग के उलनगन के लिए लोन एप्स पर मुकदमा चला रहा है आरोप था कि ये एप एक शिकायत के बाद पुलिस जाज के दाएरे में आए ये एप कर्ज़ारों पर बुक्तान के लिए गलत तरीके से दबाव डाल रहे थे इंडस्ट्री के कई अधिकारी का कहना है कि पिछले दो वर्षों में पेमेंट गेटवे को हर दो से तीम महिनों में लोन एप की एक सूची मिल रही है जिसमें इन खातों को फ्रीज करने के आधेश है CBI ने पिछले साल जून में बैंगलूरू ED के अधिकारी को 5 लाक रुपे रिश्वत लेने के आरोप में मामला दर्श किया था आरोपी ने कमपनी का सील बैंक खाता खोलने के लिए 5 लाक रुपे की रिश्वत मांगे थे फिर रिश्वत मिलने पर कमपनी के खाते से रोक हटा ली गई इसके अलावा ED ने पिछले साल दिसम्बर में पुड़े में NBFC कुडोस फाइनस एंड इन्वेस्मेंट के CEO पवित्रा प्रदीप को Prevention of Money Laundering Act में किरफतार किया था बीते दिनों ED ने COVID मामारी के दोरान मोबाइल एक के जरिए बेहत उची दर पर कर्श देने से जुड़े मामलों में सक्त कारवाई की है कई FinTech कमपनियों के करीब 6 करोड रुपे के फंड को कुर्प किया है Money Laundering Act के तहर इस कुर्की का आदेश जारी किया गया है ED का कहना था कि इन आरोपियों ने चीनी नागरिकों के साथ मिलकर कई लोगों के नाम पर विबहिन कमपनिया खोली इसका मकसद गैर कानोनी लेन देन को अंजाम देना था इन कमपनियों ने Cash Master, Crazy Rupee, Cash In, Rupee, Menu जैसे Mobile App के जरिए कर्ज दिया और निवेज जुटा है इन कमपनियों का गठन को चीनी नागरिकों और Indian CA के बीच साथ काट के जरिये COVID फैलने के समय एक साजा पते पर किया गया इन CA ने पैसे के लिए जरूतमन युवाओ के KYC दस्तावेजों का इस्तमाल कर कमपनियों के गठन में मदद की युवा भारतियों को कमपनियों का नेदेशक और शेयर धारत बनाया गया इस तरह की कमपनियों के बैंक खातों का ओप्रेशन और कंट्रोल चीनी नागरिकों के पास था इदर कुछ Fintech स्टार्टप्स का कहना है कि ED की कारवाई से उनका मनोबल गिरा है उमीदें खबर आपको जरूर पसंद आई होगी ऐसी खबरों के लिए देखते रहें मनेनाई